Hello friends, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि kilogram का क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक क्वेश्चन है, एक kg का दाम दो हज़ार रुपये है तो तीस ग्राम का दाम क्या होगा? कितना का पूछ रहा है? तो तीस ग्राम का। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखते रहेगा, आप लोग को सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले देखिए आपको क्या करना है। सबसे पहले एक kg का कितना दिया हुआ है? तो दो हज़ार दिया हुआ है। तो सबसे पहले आपको सौ ग्राम का दाम निकालना है। तो सौ ग्राम का दाम निकालने के लिए इधर से एक अंक के बाद पॉइंट देते हैं, ठीक है। यानी दो हज़ार रुपये kg रहेगा तो सौ ग्राम का दाम कितना हो जाएगा? सौ ग्राम का दाम हो जाएगा दो सौ, ठीक है। लेकिन पूछ कितना का रहा था? पूछ रहा था तीस ग्राम का। अब देखिए, अब जो सौ ग्राम का दाम आ जाएगा, ठीक है, तो आपको निकालना होगा दस ग्राम का दाम। सौ ग्राम का दाम दो सौ रुपये है तो दस ग्राम का दाम कितना होगा? तो दस ग्राम का दाम निकालने के लिए आप इसमें दस से भागा कर दीजिए, ठीक है। चाहे तो आप दस से भागा कीजिए, नहीं तो फिर इधर से एक अंक के बाद पॉइंट बैठा दीजिए, ठीक है। तो जैसे ही आप पॉइंट बैठाइएगा तो कितना आ जाएगा दस ग्राम का दाम? दस ग्राम का आ जाएगा दाम बीस रुपये, ठीक है। तो पूछ कितना कर रहा है? पूछ रहा है तीस ग्राम का। तो आपको क्या करना है, यह दस ग्राम वाले में तीन से गुना कर देना है। तीस ग्राम का पूछेगा तो तीन से, चालीस ग्राम का पूछता तो चार से गुना करते, ठीक है। तीन से जीरो में करने के बाद जीरो, तीन से दो में गुना करेंगे तो छः, यानी कोई वस्तु दो हज़ार रुपये kg होगा तो तीस ग्राम का दाम कितना होगा? तो साठ रुपये होगा। तो चलिए एक क्वेश्चन हम लोग और देख लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक क्वेश्चन है, एक kg का दाम पाँच हज़ार रुपये है तो सत्तर ग्राम का दाम क्या होगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को बनाने के लिए देखिए आपको क्या करना है। एक kg का दाम कितना है? तो एक kg का दाम है पाँच हज़ार, ठीक है। तो आपको सबसे पहले सौ ग्राम का दाम को निकाल लेना है। तो सौ ग्राम का दाम निकालने के लिए क्या करना है, इधर से एक अंक के बाद पॉइंट बैठा देना है, यानी सौ ग्राम का दाम कितना आ जाएगा? सौ ग्राम का दाम आ जाएगा पाँच सौ रुपये। जब आप सौ ग्राम का दाम निकाल लीजिएगा उसके बाद आपको दस ग्राम का दाम निकालना है। तो दस ग्राम का दाम निकालने के लिए फिर क्या किया जाता है, चाहे तो इसमें दस से भागा दिया जाता है, नहीं तो फिर इधर से एक अंक के बाद फिर से पॉइंट बैठा दिया जाता है, यानी दस ग्राम का दाम कितना आ जाएगा? तो पचास रुपये आ जाएगा। पूछ कितना रहा है क्वेश्चन में? तो सत्तर ग्राम का पूछ रहा है। सत्तर ग्राम का पूछ रहा है तो आपको सात से गुना करना है इसमें, ठीक है। तो सात से इसमें गुना करने पर यह जीरो और सात पचे पैंतीस, यानी तीन सौ पचास रुपये हो जाएगा। तो इस तरह से आप आसानी से kilogram वाले क्वेश्चन को बना सकते हैं।